न्यूज वाइस जो हर खबर से आपको पराये रूबरू पराये रूबरू कि नगर परिशत के अधिकारियों के साथ पिता भी ब्रस्टाचार का नेटवर्क चला रहा था। रिवाडी के विकास नगर निवासी जग्दीश ने अपनी शिकायत में कहा है कि उनके चाचा को अपने बेटे राजेस के नाम से एक प्लाट की टीपी टांसफर पर्मीशन के लिए आवेदन करना था। इसके लिए उन्हें नगर परिश्यत के बाहर CSC से उनलाइन एप्लाई कर दिया लेकिन जवाब नहीं आया। जब रजिस्टर देखा तो फाइल सभी अधिकारियों के पास भेजी जा चुकी थी फाइल को अधिकारियों ने चार से पाँच बार रिजेक्ट कर दिया। आती जग्दिश को बताया कि दो लाख रुपे में M.E. Action, E.O. J.E. वे P.I. सभी का आ लिया। नंदलाल से बाचीत की रिकोर्डिंग कर शिकायत करता ने स्टेट विजिलेंस बियरो को सोप दी। विजिलेंस टीम ने इस मामले में E.O. अबैसिंग, M.E. सोहनलाल वे M.E. के पिता S.D.O. नंदलाल के खिराफ Prevention of Corruption Act 1988 की दारा 7A के तहत केस दर्जकर कारवाई शुरू कर दी है। इससे पूरू नगर परिशत के ठेकेदार शीश्राम ने भी बिल पास कराने के नाम पर कमिशल लेने के आरोप लगाए थे। आते रहे हों लेकिन राजनितिक वरद हस्त प्राप्त अधिकारियों का आज तक बाल भी बांका नहीं हुआ। बार बार अधिकारियों को मलाईदार पदों पर लगाया गया जिन पर प्रस्ताचार के गंभीर आरोप लगे थे। अगर सरकार प्रस्ताचार मुक्षाशन देने का दावा करती है तो नगर परिशत की एक एक फाइल को खगाला जाए। हर फाइल में बरस्ताचार की बू नजर आएगी अब यह पहला मामला है जब नगर परिशत के दो बड़े अधिकारियों के खिलाफ केस तरज हुआ है लेकिन लोगों में अब भी संसे की इस्तिती बनी हुई है कि क्या अधिकारियों पर कोई कारवाईक अमल में लाई रहेगा रेवारी से निजवाइस के लिए संजे कोशिक के साथ आजे सागर अत्री की रिपोर्ट तो उन्हें कई मेरे से घर आके मिलेंना मैं जब घर उंके गया तो नुह ने मेरे से का कि भई एक वर मेरी किसकी अनुसी है मैं एक यह तेरी लाग्य चया जी तो भूलो इसमें 2,000 रुप यह रिख़ हैं लैंगर 2,000 रुप दो ज्यादा है उन्हों अन्हें गा वैशा यह और मेरा काम है दो लाक रुपिट उठ्टु मणिये से मिलवा दे ना मैं तेरी लाक्य दे मैं कि दो बाब जी बोले नहीं भी दो से कम काम नहीं होगा उसके बाद मैं फिर अगले 17 तारिक को गर गया यह मेरे को मेरे घर पर नहीं मिला इसके पिता जी मिला मैं कि बाओ जी आप नंदलाल जो है इसमें बाओल वो कहने लगा कि भाई जग्दीश किसली आया है मैंने कि अनुसी के जाएगी बोलो भाई अभी तोहार है दो दिन के बाद आना उन्नीस तारिक को इसका फोन आया नंदलाल एश्डियों का मेरे फोन पर बोलो जग्दीश तुसों से मिल लिया भाई अमी से मैंने कि मिल लिया जी कोलो क्या हो गए तेरा बाद मैंने की नहीं तो बोलो मैं करव पास नहीं आए सुबह 7 बजे इनका मेरे पास फोन आया अजा मेरे ओफिस में विज राड़ो ने जी साल से मेरे को बताया था अब आपने इनकी डिकोडिंग करनी है मैंने इससाफ से नगे कर ली थी अब 14 मिन्ट की मेरी रिकोडिंग की 7 बज़े 7 बज़े 7 बज़े 7 मिन तक पर मैं इसको फिस मोच गया तो उसके बाद से मेरी 15 मिनिट की रिकोडिंग करके मैंने जिन से मेरी बात चल रही थी उनको भेज दी अब पता नहीं उसके बात ली कोई इसकी जानकारी मुझे नहीं है इसका भी पता लगाए जाए और रेड को फेल कर दिया नहीं तो तीन में बड़े अपसर इसमें थे मिस आपने मेरी कुद बात हुई थी फोन पर जो नंदलाल स्टियो था उसने फोन पर अपने फोन से मेरी बात कराई थी वह नहीं कहा था इसमें एक्शन यो सब सामिले और दो लाख रुपया आप मेरे को देदो आपकी अनोसी होई आई है फ